बड़िखबर श्रीनगर एयरपोर्ट को लेकर एक निया अपडेट सामने आया हफते में अब तीन दिन शुक्रवार, शनिवार और रविवार जिहां इन तीनों दिन शाम पांच बजे से सुबा छे बजे तक नहीं उड़ेंगी कोई भी फ्लाइट्स नमस्कार एक बड़ फिर आपका स्वागत है साच नियूस नेटवर्क पे और मैप के साथ जान भी गुपता चलिया ये जान लेते हैं क्या है पुरिखवर जो इस समय श्री नगर इंटरनाशनल एयरपोर्ट्स की फ्लाइट ओप्रेशन से संबंदित सामने निकल कर आ रही है यानि कि किस कारणवर्ष हफते में अब तीन दिन जो फ्लाइट्स है वो शाम पांच बज़े के बाद से उपरेट नहीं करेंगी क्यों ये उपरेट नहीं करेंगी दश्को आयम जानकारी आपको दे दे कि श्री नगर इंटरनाशनल एयरपोर्ट पर हफते में तीन दिन शाम पांच बज़े से सुबाद छे बज़े के बीच फ्लाइट्स उडान नहीं बरेंगी जियादश को रनवे की मरमत के चलते ये जो निर्ने है वो श्री नगर एयरपोर्ट अथॉर्टी ने लिया इस बात की जानकारी आपको बता दे कि श्री नगर एयरपोर्ट के डारेक्टर कुलदीब सिंग ने दी है उन्होंने ये बताया कि फेब्ररी और मार्च मन्त में पूरे रनवे पर पॉलिमर मॉडिफाइड इमल्शन का जो काम है वो शुरू किया जा रहा है और फ्लाइट्स के संचालन के लिए रनवे को मजबूत करने और टूट फूट को नियंतरित करने के लिए भी ये उन्होंने ये कारण देते हुए बताया कि ये कारे जो है वो सब्ता में एक वीक में तीन दिन यानि की शुकरवाज शनिवार और अविवार इन तीनों दिन में ये जो कारे है मरमत का वो किया जाएगा ये काम शाम पांच बजे से सुबा छे बजे तक जो है वो किया जाए ही उपलब रहेगा दर्शकों इन्फोर्मेशन के अकॉर्डिंग जो फ्लाइट्स शाम पांच बजे से सुबाद छे बजे के बीच चला करती थी उन्हें हर दिन अब शाम पांच बजे से पहले संचालित करने के लिए पुन्य धारित किया गया है जिहां ये डिरेक्टर ने एक ऐसा भी बताया कि पैसेंजर्स को परिशानी ना हो इसके लिए सम्बंदित एयर्लाइन्स ने उन्हें इस संबंद में पहले से ही जानकारी जो है वो दे दी है और यदि प्रभावित फ्लाइट्स के किसी भी पैसेंजर को इस बारे में जानकारी नहीं भी मिलती है तो उनसे ये अनुरोध है कि वे revised departure time को inquire कर ले और confirm कर ले। वहीं जिन लोगों ने February और March मंत में शुक्रवार, शनिवार या फिर रविवार को शाम 5 बजे के बाद अपनी flights बुक कर रखी है। वे उसमें जो है वो बदलाफ कर ले क्योंकि ये निया update सामने आया है। इसके लावा आपको ये जानकारी भी दे दे कि श्रीनगर Airport Authority ने पिछले मंगलबार को 14 करोड से अधिक की लागत से त्यार एक ने domestic cargo complex से cargo संचालन भी शुरू किया है। जियादर्श को इसने cargo complex में cold storage, समवेधन शील समान और खतरनाक समानों को सुरक्षित रखने की विवस्ता जो है और ये cargo complex जिसके हम बात कर रहे हैं। इसकी जांच के लिए दो X-ray मशीने भी लगाई गई। Cargo complex की सुरक्षा सुनक्षित करने के लिए पूरे airport premises में CCTV निगरानी के साथ कवर किया गया है। वहीं लेकिन इनी सब के बीच जो important update यहां पर हम आपको दे रहे हैं वो ये है कि श्रिनगर एयरपोर्ट पर जो flights है वो अब 3 दिनों तक operate नहीं करेंगी तीन दिनों के लिए शाम 5 बजे के बाद से operate नहीं करेंगी। तीन दिन जो हफते के हैं वो हम आपको फिर से बता दे कि शुक्रवार, शनिवार और रविवार जी हां इन तीनों दिन 5 बजे के बाद से सुबाद 6 बजे तक जो flights है वो नहीं संचालित होंगी, flights उडान नहीं बरेंगी। कारण ये है कि runway की जो मरमत है वो इसी time के दुरान जो है वो किया जाएगा, इसलिए जो श्रीनगर एयरपोर्ट के डारेक्टर है कुलदीब सिंग उन्हों ने ये एहम जानकारी जो है वो लोगों तक पहुंचाए। फिलाल ये थी बड़ी अपडेट आपके सामने इसी के साथ आपको ये बताते कि ये जो ख़बर है वो श्रीनगर इंटरनाशनल एयरपोर्ट के सम्मंदित है वही अगर हम जमू एयरपोर्ट की बात करें तो जमू एयरपोर्ट जो है वो अपनी normal routine में फिलाल काम कर रहा है जमू एयरपोर्ट में कोई changes जो है फ्लाइट टाइमिंग में नहीं देखने को मिली अभी जो changes है वो श्रीनगर एयरपोर्ट में देखी जा रही है क्यूंकि वहाँ पर जो runaway मरमत का काम है वो February and March मंथ में शुरू किया जाएगा तो February and March मंथ में हफते में जो तीन दिन आत इन तीनों दिन की करवा रखी है तो आप उनमें changes कर लीजिए फिलाल ये थी बड़ी खबर ऐसी खबर हम आप के लिए लाते रहेंगे देखते रहें साच News Network दीजे जासत जहें